नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे ARCI की सीधी भर्ती के बारे में। आज की इस भर्ती के लिए दोस्तों मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। आप इंडिया के सभी राज्यों से दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों यदि आप बारहवीं पास हैं या ग्रेजुएट हैं तो आज की भर्ती के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। आज की भर्ती में आपको किसी भी प्रकार की फ़ीस का भुगतान नहीं करना। सैलरी की बात करें तो सैलरी भी आपको ठीक ठाक ही दी जाएगी। इस भर्ती के लिए दोस्तों आज की डेट से अप्लाई होना शुरू हो चुका है। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज की भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो दोस्तों आगे बढ़ेंगे। दोस्तों जैसे बताया कि आज की भर्ती है ARCI की और इसका पूरा नाम है दोस्तों International Advance Research Centre for Powder Metallurgy and New Materials. और ये दोस्तों Department of Science and Technology में आता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में आता है। और आज की इस भर्ती के लिए दोस्तों मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। आप इंडिया के सभी राज्यों से दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों इस भर्ती के लिए आयु सीमा की बात करें, एज लिमिट की बात करें तो 25 साल, 35 साल और 40 साल तक वाले कैंडिडेट आज की भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और जहाँ तक फीस की बात है तो दोस्तों आज की भर्ती में आपको किसी भी प्रकार की फ़ीस का भुगतान नहीं करना। दोस्तों इस भर्ती के लिए आप आज की डेट से अप्लाई कर सकते हैं। आज की डेट से इस भर्ती के लिए अप्लाई होना शुरू हो चुका है और इसकी लास्ट डेट है, क्लोजिंग डेट है 31 जुलाई 2022। दोस्तों इस भर्ती में सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो आज की इस भर्ती में आपका रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा। जहाँ तक अप्लाई मोड की बात है तो आज की इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना है। दोस्तों सैलरी की बात करें तो आपको सैलरी मिलेगी मंथली कम से कम बीस हज़ार रुपये और ज़्यादा से ज़्यादा आपको अस्सी हज़ार रुपये तक की सैलरी दी जाएगी। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती होने जा रही है। तो दोस्तों इसमें भर्ती होने जा रही है मल्टीटास्किंग स्टाफ की, डेटा एंट्री ऑपरेटर की, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की, प्रोजेक्ट एनालिस्ट की तथा कोऑर्डिनेटर की। और एमटीएस की पोस्ट के लिए कैंडिडेट बारहवीं पास होना चाहिए। बाकी पोस्ट के लिए कैंडिडेट के पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए या बैचलर डिग्री होनी चाहिए रेलेवेंट डिसिप्लिन में। दोस्तों भर्ती की नोटिफिकेशन आप सामने देख सकते हैं, इसका लिंक मैंने दे रखा है। दोस्तों जहाँ तक लोकेशन की बात है तो आज की भर्ती का लोकेशन है गुरुग्राम, यानी कि दिल्ली एनसीआर। ये हरियाणा की वैकेंसी है दोस्तों। जहाँ तक नेचर ऑफ जॉब की बात है तो ये पाँच साल के ड्यूरेशन की प्रोजेक्ट की वैकेंसीज हैं, यानी दोस्तों ये वैकेंसी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की है। तो दोस्तों ये था इस भर्ती का शॉर्ट डिटेल। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि आप दूसरों को भला चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को अपने दोस्तों और जानकारों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much.